लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। हे एवरीवन, मैं हूं रोशनी गौतम और आप सभी का हमारे YouTube channel EduGrown में स्वागत करती हूं। आज career talk career talk episode में हम बात करेंगे diploma course after twelve. After twelve आप कौन कौन सी ऐसी डिप्लोमा कर सकते हैं। डिप्लोमा बोला जाए तो आपको, अगर आप डिप्लोमा करते हैं तो आप एक सर्टिफिकेट लेंगे और वो मेनली सिक्स और मैक्सिमम थ्री ईयर का होता है। और अगर आपके पास टाइम नहीं है ग्रेजुएशन, मास्टर, पीएचडी करने का, या आप अफोर्ड नहीं कर सकते हो, तो मेरी मानिए तो आप डिप्लोमा कोर्स कीजिए। जो बच्चे ग्रेजुएशन, मास्टर करके अर्न नहीं करते वो आप डिप्लोमा कोर्स करके अर्न कर सकते हो, क्योंकि ये वोकेशनल एजुकेशन होता है और जो वोकेशनल एजुकेशन है स्किल एनहांसमेंट की बहुत डिमांड है मार्केट में। तो डिप्लोमा कोर्स करके आप अच्छा खासा इनकम अर्न कर सकते इनकम अर्न कर सकते हो। तो डिप्लोमा कोर्स में कौन-कौन सी फील्ड है उसके बारे में आज हम बात करेंगे, तो चलिए बात करते हैं। तो देखिए कौन-कौन से कोर्सेज हैं जिसमें आप डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इतने सारे कोर्सेज हैं, मैं सारे फील्ड के कवर किया है, जो पीसीएम हो या फिर पीसीबी हो, कौन से फील्ड से आप बिलोंग करते हैं, बट आप इस सब में डिप्लोमा कर, कोर्स कर सकते हैं। 27 ऐसे फील्ड्स हैं जिसमें आप डिप्लोमा कर सकते हैं। तो फर्स्ट है कंप्यूटर इंजीनियर। कंप्यूटर इंजीनियरिंग क्या है कि अगर आप कंप्यूटर में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप कंप्यूटर में डिप्लोमा कर सकते हैं, जो कि थ्री ईयर प्रोग्राम होता है। थ्री ईयर में आपका ख़त्म हो जाएगा। अगर इंजीनियरिंग करते हैं तो फोर्टी फोर ईयर, उसके बाद आपको एमटेक भी करना पड़ता है, बट डिप्लोमा में थ्री ईयर मैक्सिमम होता है, उसमें करके और आप कंप्यूटर के नॉलेज कर सकते हैं, डेवलपर बन सकते हैं, कोडिंग कर सकते हैं, इसमें डिज़ाइनिंग भी कर सकते हैं, तो बहुत अच्छा है। एलिजिबिलिटी क्या रहता है कि अगर आपके पास पीसीएम या पीसीबी है और आपको 40 और 45% आया है टेंथ में, तो आप डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर सकते हैं, कंप्यूटर का डॉक्टर बन सकते हैं। ये कॉलेज मेंशन है, आप इस पे जाके विजिट कीजिए। और ये सारे ये सारे यूनिवर्सिटी हैं जो कि computer diploma in computer engineering कराते हैं। सेकंड देखते हैं कौन है, डिप्लोमा इन नर्सिंग। नर्सिंग का बहुत रिक्रूटमेंट आता है। अगर आप डिप्लोमा भी कर सक करते हैं और आप आप ट्रेनिंग परस्यू कर लेते हैं तो बहुत अच्छा, मतलब बहुत जो गवर्नमेंट और प्राइवेट हो गया, हॉस्पिटल्स में बहुत हायरिंग हुई। अभी जो कोविड के टाइम पे था बहुत ज़्यादा डिमांड थी नर्सिंग की और बहुत सारी वैकेंसी थी, तो आप डिप्लोमा इन नर्सिंग कर सकते हैं, जो कि थ्री ईयर कोर्स होता है और सिक्स मंथ का इंटर्नशिप भी होता है, उसमें आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। ओके, तो इसकी एलिजिबिलिटी क्या रहती है कि अगर आपके पास पीसीबी है, पीसीबी में आप 45 या 40, 45 या 50 परसेंट आपके मार्क्स हैं तो आप डिप्लोमा इन नर्सिंग कर सकते हैं। ओके, ट्वेल्थ में। तो बेस्ट कॉलेजेस आपके स्क्रीन पे है। आप हमारे जो website है career talk dot EduGrown dot in पे विजिट कीजिए और इसको पढ़िए, डीप डीप पढ़िए, क्योंकि टाइम की शॉर्टेज है, मैं सारे डिटेल नहीं बता सकती हूँ, मैं सिर्फ बेस बता रही हूँ कि मेनली क्या होता है, एलिजिबिलिटी क्या है, और अगर आप कौन से, अगर कोई भी स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं तो भी आप डिप्लोमा कर सकते हैं, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। थर्ड है फिजियो फिजियोथेरेपी। फिजियोथेरेपी का बहुत डिमांड है क्योंकि अगर कोई स्पोर्ट्स में है, हेल्थ से कोई कर रहा है, ओल्ड एज है, उन वो बहुत डिमांड करते हैं फिजियोथेरेपी में, तो आप जाके हेल्थ के डॉक्टर बन सकते हो। जैसे कि देखो इलनेस होता है, एजिंग हो गया, सब स्पोर्ट्स में बहुत इसकी डिमांड है, हेल्थ की डिमांड है, तो फिजियोथेरेपी भी बहुत अच्छा डिप्लोमा कोर्स है। एलिजिबिलिटी क्या होता है कि आप ट्वेल्थ में आपकी पीसीबी है तो आपका 45 टू 55 परसेंट होना चाहिए और आप फिजियोथेरेपी में डिप्लोमा कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बेस्ट कॉलेजेस हैं जो कि डिप्लोमा इन फिजियोथेरेपी कराती हैं। नेक्स्ट है हमारा diploma course in nutrition and dietist, जो कि मैंने अपने पिछले ह्यूमैनिटीज़ में भी इसको कवर किया था कि होम साइंस अगर आपके पास था तो आप डरिए मत, क्योंकि होम साइंस समझते हैं कि लोग की होम साइंस है, इसमें खाना बनाना होगा, बट खाना बनाना ही नहीं होता, इसमें और भी बहुत सारी फील्ड्स हैं और बेस्ट फील्ड है उसमें क्या न्यूट्रिशन और डाइटिस्ट का, जो आप लोग आजकल बहुत सफ़र कर रहे हैं, तो आप इसमें डिप्लोमा कीजिए और आपको जॉब पक्का मिलेगी। तो ये भी वन टू थ्री ईयर डिप्लोमा होता है। अगर आपके पास होम साइंस भी है या फिर 12th में पीसीबी है, मिनिमम 45 या 55 परसेंट है आपको, तो आप diploma in nutrition and dietist में कर सकते हैं। बेस्ट कॉलेजेस हैं, जाके विजिट कीजिए। और कोई भी अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी चाहिए नॉलेज या फिर कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए या फिर हमारे कॉन्टैक्ट पे विजिट कीजिए, website पे विजिट कीजिए, कहीं भी भी हमसे आप गाइडेंस ले सकते हैं। नेक्स्ट कोर्स आता है diploma course in banking and finance. अगर आपके बैंकिंग और आपका बहुत अच्छा मैथ्स है, आप कॉमर्स में हैं, इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स में आपका अच्छा है कमांड, तो आप बैंकिंग में जा सकते हैं और फाइनेंस में जा सकते हैं, जहाँ पे आपको जैसे बैंक्स के एग्ज़ाम हो गए, आप प्राइवेट बैंक में जाके इनिशियल आपको मिनिमम सैलरी मिलेगी, बट अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा होगा तो आपको अच्छी सैलरीज भी ऑफर किया जाएगा। तो आपका इंटरेस्ट अगर फाइनेंस में है, इन्वेस्टमेंट में है, इंश्योरेंस जो कि हम और करेंगे कि बैंकिंग एंड इंश्योरेंस में भी जा सकते हैं। जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होती हैं वो बहुत हायर करती हैं इंश्योरेंस में, तो उसमें भी जा सकते हैं। रिस्क मैनेजमेंट, कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इसमें गाइडेंस भी होता है, जो कि मैंने पिछले अपने वीडियोस में कैरियर गाइडेंस टॉक के ह्यूमैनिटीज़ में बहुत अच्छे से समझाया था कि कैसे रिस्क एनालाइज कर सकते हो। ओके, तो बैंकिंग एंड फाइनेंस में आप फाइनेंशियल मैनेजर बन सकते हो और बहुत डिमांड है, ठीक है, बैंकिंग में जाके। तो कैशियर का बहुत है। एलिजिबिलिटी क्या रहता है कि अगर आपके पास 12th में कॉमर्स था तो 55 और 60% अगर है तो आप किसी भी कॉलेज में एंट्रेंस के बेस पे या इंटरव्यू के बेस पे होता है और आप अपना डिप्लोमा इन फाइनेंस में परस्यू कर सकते हो फ्यूचर। बेस्ट कॉलेजेस ये हैं, आप जाइए विजिट कीजिए। कोई भी गाइडेंस चाहिए तो हमारे चैनल पे कमेंट सेक्शन पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है diploma in foreign trade and international trade management, जैसे कि इंपोर्ट हो गया, एक्सपोर्ट हो गया, जो भी कैसे आ रही है, इन्फ्लेशन डिप्लेशन क्या है, इन्फ्लेशन क्या है, करेंसी अप्स डाउन्स, एनालिस्ट हो गए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, कौन सी गुड्स अच्छी होती है इंपोर्ट के लिए, कौन सा गुड एक्सपोर्ट होता है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में भी इसकी बहुत डिमांड है, तो आप डिप्लोमा इन फॉरेन ट्रेड और इंटरनेशनल ट्रेड मैनेजमेंट में भी कर सकते हो। इसकी एलिजिबिलिटी क्या रहती है कि अगर आपके पास 12th में कॉमर्स था तो आप 55 और 60% था तो आप उसमें परस्यू कर सकते हो। बेस्ट कॉलेजेस हैं, आप जाइए विजिट कीजिए हमारे इसमें हमारे website पे विजिट कीजिए और इसके बारे में सर्च कीजिए। अगर आपको सर्च करने में प्रॉब्लम है, वैसे तो हम सारे कॉलेजेस के बारे में वीडियोस बनाएंगे, उसमें हम बताएंगे, बट इसको ज़्यादा लंबा खींचे खींचेंगे नहीं, तो हम सिर्फ इसमें आपको गाइडेंस दे रहे हैं, डिटेल एनालिस्ट भी लेके आएंगे। तो नेक्स्ट हमारा है diploma course in business and big data analyst. Data के बारे में नॉलेज करना, data up down, risk, profit loss क्या है, डाटा को कैसे मूवमेंट हो रही है, आप सेंसेक्स बोलते हैं, सेंसेक्स हो गया, निफ्टी हो गया, इन सब के बारे में नॉलेज होने में तो ये बहुत डिमांड होता है। इसकी एलिजिबिलिटी क्या रहता है कि अगर 12th में आपका कॉमर्स है तो 55 टू 60% आपका है तो आप इसमें डिप्लोमा कर सकते हैं और ये बेस्ट कॉलेजेस हैं। ओके, फिर नेक्स्ट मूव करते हैं डिप्लोमा इन इवेंट मैनेजमेंट। अगर आप आप बहुत क्रिएटिव हैं, आप कोई भी बंजर जगह को अपने क्रिएटिव माइंड से उसको बहुत अच्छा कर सकते हैं तो बहुत अच्छा डिप्लोमा कोर्स है। आप अगर क्रिएटिव हैं तो मैं कहूँगी आप जाइए और इसमें अपना अपने स्किल को एनहांस कीजिए, अपने आप को एक्सप्लोर करिए। ओके, तो इवेंट मैनेजमेंट बहुत अच्छा है।
और शादियों की डिमांड कभी ख़त्म नहीं होती तो इस मार्केट की डिमांड भी कवर ख़त्म नहीं होगी, शादी होगी और लोग को हायर किया ही जाएगा। ओके, तो अगर क्रिएटिव हैं तो आप जाइए। अगर आपकी इलेवन 12th में कोई भी आप किसी भी स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं और आपको जाना है, अपने आप को एक्सप्लोर करना है, कहीं बैठ के काम नहीं करना, इसमें घूमने का भी बहुत चांसेस मिलता है, तो 50 टू 60% आपके हैं तो आप इवेंट मैनेजमेंट में जा सकते हैं। बेस्ट कॉलेजेस ये सारे हैं, इसमें आप जाके इंटरव्यू या फिर एंट्रेंस के बेस पे एडमिशन होता है। Diploma in fashion designing, fashion designing अगर ज्वेलरी डिज़ाइनिंग आता है, इंटीरियर डिज़ाइनिंग हो गया, ड्रेस डिज़ाइनिंग, ब्रांड मार्केटिंग, जो भी डिज़ाइनर है, आपको आर्ट्स में अच्छा खासा कमांड है, आप ड्राइंग अच्छा कर सकते हो तो फैशन डिज़ाइनिंग में जाइए और इसकी बहुत डिमांड है। डिप्लोमा, डिप्लोमा करके और आप फिल्म इंडस्ट्रीज़ में भी जा सकते हैं, बहुत इसकी डिमांड है तो आप इसमें कर सकते हैं। बहुत फैशन डिज़ाइनिंग में भी बहुत सारे फर्दर फील्ड्स हैं। एलिजिबिलिटी क्या रहता है कि अगर आप कोई भी स्ट्रीम से हैं, हैं अगर, अगर 50 टू 60% है तो आप इसमें डिप्लोमा कर सकते हैं और ये बेस्ट कॉलेजेस हैं जिसमें आप विजिट कीजिए और मैं इस कॉलेजेस के बारे में भी बताऊंगी आपको, ठीक है। डिप्लोमा इन फॉरेन लैंग्वेजेस बहुत डिमांड है, बहुत। अगर ट्रांसलेटर की ज़रूरत पड़ती है तो हमें फॉरेन लैंग्वेजेस जैसे जर्मन हो गया, स्पेनिश हो गया, फ्रेंच हो गया, इसकी बहुत डिमांड होती है, ट्रांसलेटर की बहुत हायरिंग होती है, बहुत ज़रूरत होती है। तो आप इसमें एक फॉरेन लैंग्वेज को पकड़िए, उसमें डिप्लोमा करिए और उसकी, उसकी हायरिंग होती है, जाइए और अपने आप को एक्सप्लोर करिए। ओके, इसकी एलिजिबिलिटी क्या होती है, कोई भी स्ट्रीम से हैं, अगर 50 टू 60 देख रहे हैं कि अ, हमने जो पीसीबी और पीसीएम में देखा था उसमें 40 टू 55, 55 ले लीजिए, इतना परसेंटेज है तो आप नर्सिंग, कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर फिजियोथेरेपी में जा सकते हैं। और अगर आप कॉमर्स से हैं या फिर आर्ट्स से हैं तो आपके 50 टू 60% होना चाहिए, जो कि नॉर्मली आ ही जाता है बच्चों को, तो आप इसमें जाके परस्यू कीजिए। बेस्ट कॉलेजेस ये आपके स्क्रीन में है, आप जाइए और इसके बारे में मैं आपको कॉलेजेस इंडिविजुअल लेक्चर में भी लेके आऊँगी। अ, फिर उसके बाद होता है diploma course in banking and insurance. लोग बहुत रिस्क है, आजकल लोग सोचते हैं कि हम आज हैं कल नहीं होंगे, तो इंश्योरेंस बहुत कराते हैं लोग, हेल्थ इंश्योरेंस हो गया, होम इंश्योरेंस हो गया, कुछ भी इंश्योरेंस बहुत होता है। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस होती है बहुत हायरिंग करती हैं, तो बैंकिंग एंड इंश्योरेंस में आप जा सकते हैं। और इसमें लोगों को इन्फ्लुएंस करना पड़ता है कि आप हमारे इंश्योरेंस, अगर आपके पास इन्फ्लुएंसिंग पावर है तो आप इसमें ज़रूर जाइए। एलिजिबिलिटी क्या रहता है कि अगर आपके 55 टू 60% हैं और आपके पास कॉमर्स आर्ट जो भी हैं तो उसमें जाके आप इस डिप्लोमा कोर्स को परस्यू कर सकते हैं। बेस्ट कॉलेजेस ये हैं, आप जाइए और इसको परस्यू कीजिए। नेक्स्ट हमारा होता है रिटेल मैनेजमेंट। रिटेल हमने रिटेल से हमें समझ आती है कि एक वेयर हाउसेज होता है और रिटेल मैनेजमेंट मेनली प्रोडक्ट्स का देख रेख, जैसे कि हो गया कोई भी मार्केटिंग ब्रांड हो गया, जारा, एच एम एम, बाटा, रिलायंस, ये सारे जो भी ब्रांड्स है उसके बारे में नॉलेज रखना, या फिर कोई प्रोडक्ट्स कहाँ से डिलीवर होगा, कहाँ जाएगा, इन सब के बारे में भी अगर आपके पास नॉलेज है, आपको बिजनेसमैन बनना है, कोई प्रोडक्ट्स कहाँ से आ रहा है, उसकी मैन्युफैक्चर क्या हो रहा है, कहाँ डिलीवर होगा, कैसे होगा, सप्लाई होगा, तो रिटेल मैनेजमेंट बहुत है। और अगर आपको ब्रांडिंग, कोई ब्रांड बनाना है या ब्रांड में कोई अच्छा सा खासा अपने आप को एक्सप्लोर करना है तो ये डिप्लोमा कोर्स बहुत अच्छा है। जैसे देख लीजिए ब्रांड जारा हो गया, एच एन एम हो गया, बाटा, रिलायंस, शॉपर्स, सो सो ये सारे ब्रांड्स में आप मैनेजर बन सकते हैं, सेल्स मैनेजर बन सकते हैं, ऑपरेटर मैनेजर बन सकते हैं, या फिर कोई प्रोडक्ट है वो कैसे मैन्युफैक्चर होता है जो कि मैंने बताया आपको। फिर एलिजिबिलिटी क्या रहती है कि इसका वन ईयर, बस वन ईयर में आप अच्छा खासा मैनेजर बन सकते हैं और इसकी अच्छी खासी सैलरी होती है। कॉलेजेस ये हैं, आप जाइए और हमारे website पे विजिट करके इसको डीप स्टडी करिए। अगर आप कोई भी डिप्लोमा कर रहे हैं तो हमारे website पे जाइए, आप देखिए इसमें डीप स्टडी बताया है। मैं आपको सिर्फ बेस बता रही हूँ क्योंकि हमारे हमारे पास इतना मैं बताऊँगी तो आप बोर हो जाएंगे। तो विजिट अच्छा है तो आप हमारे website पे जाइए और विजिट कीजिए। Diploma in business management and administration, अगर आपके पास आपके अंदर मैनेजमेंट स्किल है, एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, कोई भी मैनेजमेंट, आप बहुत सारे लोगों को मैनेज कर सकते हो, तो इसमें इसमें आप जाइए। देखिए आप अपने आप को देखिए कि आप किस किस चीज़ में अच्छे हैं और उसमें आप घुस जाइए, उसमें उस चीज़ में अपने आप को एक्सप्लोर कीजिए। ओके, तो 12th के बाद आप ये कर सकते हैं। आपके पास कॉमर्स है या फिर कॉमर्स है तो आप देखिए यहाँ पे वन ईयर का भी है, सिक्स मंथ का भी, depending on institutions and colleges पे होता है। और 12th के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं। 55 टू 60 परसेंट है, मतलब 60 परसेंट तक अगर आपके आते हैं इस फील्ड में तो आप अच्छा इसमें परस्यू करिए। बेस्ट कॉलेजेस हैं, जाइए। फिर आता है हमारे पास diploma course in financial management. Financial पैसों की कैसे, कौन से इन्वेस्टमेंट में करने से प्रॉफिट होगा, कॉस्ट को कैसे मिनिमाइज किया जाता है, प्रॉफिट को कैसे मैक्सिमाइज करना चाहिए, कहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया चाहिए उसका बेस्ट यूटिलाइजेशन हो और बेस्ट बेस्ट प्रॉफिट उससे आए। तो अगर आप में फाइनेंशियल स्किल है, कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, कौन से इन्वेस्टमेंट अच्छा होगा, कौन से शेयर मार्केटिंग में इन्वेस्टमेंट, कौन से किस चीज़ की मार्केटिंग में ज़्यादा है, कौन सा शेयर अप हो रहा है, कौन सा शेयर डाउन हो रहा है, अगर फाइनेंशियल अगर आप इकोनॉमिक्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप इस फील्ड में जाइए और बहुत अपने आप को एक्सप्लोर करिए, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्या रहता है कि वन ईयर की प्रोग्राम, वन टू टू ईयर की वर्क एक्सपीरियंस। अगर देखिए, अगर आप एक साल की भी डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं और अगर आप एक्सपीरियंस करते जाइएगा और अगर आपको स्विच करके फर्दर किसी और कंपनी में जाते हैं तो भी आपकी सैलरी बहुत अच्छी खासी हाई होगी, ठीक है। तो 50 टू 60 परसेंट आप देख रहे हैं कि आप अपना, अगर आप 12th में हैं तो आप 50 टू सिक्सटी परसेंट तो मिनिमम अपने स्कोर, अपने मार्क्स को लेके चलिए, उसके बाद डिप्लोमा कीजिए और आप अच्छे से अपने आप को एक्सप्लोर कीजिए, अपने स्किल को एनहांस कीजिए। फिर नेक्स्ट आता है डिप्लोमा इन आर्ट्स। अगर आप टीचर बन सक बनना चाहते हैं, school level, primary level, secondary level में अगर टीचर्स बनना चाहते हैं तो अब तो बीएड भी हो गया एक साल की। अगर आपके पास मास्टर है, मास्टर में अगर हो है तो आप एक साल की बीएड कर सकते हैं। अगर मास्टर नहीं किया तो दो साल की है। डीएलएड की जो डिमांड है वो कम हो रही है डे टू डे, बट इस करके आप एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम भी देते हैं और आप एलिजिबल हो जाते हैं टीचर बनने की, प्राइमरी टीचर, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो एलिजिबिलिटी क्या रहता है कि अगर आप कोई भी स्ट्रीम से हैं, अगर 50 टू 60 परसेंट इतना लाते हैं तो हैं, ये सारी जो यूनिवर्सिटी हैं जो डीएलएड कराती हैं आप जा सकते हैं। और अब तो ओपन यूनिवर्सिटी से भी इग्नू जो है ओपन यूनिवर्सिटी है उससे भी आप कर सकते हैं BEd course, in fact PhD course भी इग्नू लेके आ गया है। फिर आता है diploma course in tourism study and diploma in travel tourism. अगर आपको ट्रैवलिंग का को, अच्छा लगता है या शौक है तो आप ट्रैवलिंग में घुस जाइए, कोई भी ट्रैवलिंग आप जाइए, उसका मैनेजर बन जाइए, या फिर आप ए, एरोप्लेन हो गया, शिपिंग हो गई, किस कोई भी चीज़ ट्रैवलिंग में अगर शौक है तो इस फील्ड में जाइए, डिप्लोमा कीजिए और अंदर घुस के आपको बहुत अच्छा लगेगा। जैसे अगर आपकी मैनेजमेंट है तो मैनेजर भी बनिए, पब्लिक रिलेशन अच्छी है, डीलिंग कर सकते हैं लोगों के साथ, तो बहुत अच्छा कोर्स है, तो इसमें जाइए। एलिजिबिलिटी क्या रहता है, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो कि 12th में कोई भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आप करते हैं तो आप एलिजिबल हो जाते हैं। ये पॉपुलर यूनिवर्सिटी है, आप उससे कर सकते हैं। Course in multimedia and animations, आजकल की गेमिंग का बहुत, और अभी बजट ने बजट में गवर्नमेंट ने बहुत सारी budget animation three D two D models लेके आई हैं गेमिंग में। अगर आप आपके पास लॉज आपके पास थिंकिंग पावर अच्छी है, आप अच्छे से रियल जो भी आ, सोचते हैं उसको रियलिस्टिक चीज़ में ला सकते हैं, एनिमेशन एनिमेशन आप बना सकते हैं, तो ये बेस्ट होता है और इसकी डिमांड भी है और जो बजट आया है उसमें भी गवर्नमेंट ने इस पर इन्वेस्ट किया है, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी क्या रहता है कि अगर आप ट्वेल्व परसेंट 12th के बाद अगर फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट से लेके आते हैं, आप देखिए इसमें फिफ्टी परसेंट ही है, लाते हैं तो आप इसमें जा सकते हैं।
एडवर्टीजमेंट एंड मार्केटिंग, अगर आपके पास सेल्स, आप लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, कंज्यूमर को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, सेलिंग में आपके पास इन्फ्लुएंशन पावर है तो एडवर्टीजमेंट एंड मार्केटिंग में जा सकते हैं, एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं, प्रोडक्ट्स की ब्रांडिंग, उसको कैसे एडवर्टाइज किया, कैसे ट्रैफिक लेके आना उस प्रोडक्ट्स पे, कोई भी चीज़ पे। तो अगर आपके पास ये नॉलेज है तो आप इस पे फील्ड, मैं फिर से रिपीट करना चाहती हूँ बच्चों की, अगर आपके पास कोई भी स्किल, आप खुद अपने आप को जज कीजिए और आपके पास जो बेस्ट स्किल है उस, उस फील्ड में आप जाइए। आप देख रहे हैं इतने सारे मल्टीपल कोर्सेज हैं जिसमें आप अपने आप को एनहांस कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है फोटोग्राफी। फोटोग्राफी भी बहुत है और इसकी डिमांड कभी कम नहीं होती। मैंने जैसे इवेंट मैनेजमेंट में बताया था कि बर्थडे तो होता ही है, शादियां तो होती ही होती हैं, तो इवेंट आप कर सकते हैं। तो वैसे ही फोटोग्राफर, अगर इवेंट है तो फोटोग्राफर आएगा ही और उसकी डिमांड कभी कम नहीं होगी। अब तो बहुत सारी इसकी demand pre wedding, post wedding shoots होती हैं, तो बहुत अच्छा है, लोग बहुत इसकी डिमांड करते हैं। तो अगर वाइल्ड लाइफ में जा सकते हैं, वेडिंग हो गया, वीडियोग्राफर हो गया, फैशन हो गया, मॉडलिंग, मॉडल्स की फ़ोटो में भी मॉडल्स करती हैं, तो इस सब में बहुत डिमांड है। तो ये सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, आप जाके इसमें से कर सकते हैं। फिर हमारी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, अगर आपके पास एडमिनिस्ट्रेशन की होगी, मेनली अगर ब्यूरोक्रेट्स हो गया, सिविल सर्वेंट्स हो गया, इसमें आपका है जो हमारे थर्ड लेवल पे जो होता है एग्जीक्यूटिव, उसमें आपका इंटरेस्ट है कि आईएएस हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव हो गया, इन सब में अगर है तो आप इसमें जा सकते हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नमेंट भी हायर करती हैं और प्राइवेट सेक्टर तो हायर करती हैं। तो मेनली अगर आप ब्यूरोक्रेट्स बनना चाहते हैं तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में जा सकते हैं। ऊपर हमने देखा था कि आप फॉरेन लैंग्वेजेस में डिप्लोमा कर सकते हैं। अब आया वेरियस लैंग्वेजेस। ज़रूरी नहीं है कि फॉरेन लैंग्वेजेस में करें, हमारे इंडिया में इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं। अब संस्कृत, हिंदी का बहुत डिमांड है और बहुत हायरिंग हो रही है, इंग्लिश की डिमांड कम हो रही है। जो हमारी गवर्नमेंट है, प्रेजेंट गवर्नमेंट, करंट गवर्नमेंट, वो संस्कृत, अगर आपको संस्कृत आता है, हिंदी आती है तो बहुत हायरिंग होती है, क्योंकि हिंदी और संस्कृत को बहुत कम लोग सोचते थे और पढ़ते नहीं थे, अब इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो आ, हम मैं तो कहूँगी हिंदी और संस्कृत में अपने नॉलेज को एनहांस कीजिए, बहुत अच्छा फील्ड है और फ्यूचर में इसकी बहुत डिमांड होने वाली है। ओके, फिर आता है डिजिटल मार्केटिंग। अब कोई प्रोडक्ट है उसको मार्केटिंग करना है, कहाँ पे, अब सोशल मार्केटिंग पे वो लोग ज़्यादा आते हैं, जैसे कि आ गया फेसबुक, यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम है, वो इस पे आप अपने प्रोडक्ट्स को कैसे प्रेजेंट करोगे कि ज़्यादा से ज़्यादा आपके प्रोडक्ट्स को बाय करे आ, कंज्यूमर, तो आप डिजिटल मार्केटिंग में जा सकते हो। हमारे, हमारे जो EduGrown है वो भी प्रोवाइड करा कराते हैं, तो आप आशीष सर से कांटेक्ट कर सकते हो और मैं भी कर रही हूँ डिजिटल मार्केटिंग। ओके, नेक्स्ट आता है diploma in web website designing. देखिए ऊपर हमने पढ़ा था डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग, उसमें डेवलपर हो गया, कोडिंग हो गया। अब इसमें डिज़ाइनिंग भी होता है कि front end designing, back end designing सारे होता है। तो डिज़ाइन कैसे कर सकते हो, अगर कंप्यूटर है तो वेबसाइट को डिज़ाइन करना, ये सारे डिज़ाइनिंग आप नॉर्मल प्राइवेट कोर्स भी ले सकते हो, जो कि टू थ्री मंथ में अगर आप कुछ नहीं करते, ना वर्किंग कर रहे हो ना कोई पढ़ाई कर रहे हो, तो आप थ्री मंथ में कंप्लीट करके अच्छा खासा इनकम अर्न कर सकते हो या डिजिटल मार्केटिंग और वेब डिज़ाइनिंग से, ठीक है। तो ये बहुत सारी जैसे इंस्टीट्यूशंस हो जाती हैं वो भी प्रोवाइड कराती हैं। बट एक बात ज़रूर ध्यान रखिएगा, जब आप डिप्लोमा ये डिप्लोमा करते हैं वेब डिज़ाइनिंग या फिर डिजिटल मार्केटिंग का, तो अच्छे इंस्टीट्यूशन से कीजिए। इसलिए मैं कह रही हूँ कि हमारे चैनल को भी EduGrown को कॉन्टैक्ट करिए, आशीष सर से कॉन्टैक्ट कीजिए, हम भी प्रोवाइड कराते हैं। ओके, और बहुत मिनिमम प्राइस पे। डिप्लोमा इन एक्सपोर्ट मैनेजमेंट, जैसे कि ट्रेवलिंग हो, हो गया, उस वैसे ही एक्सपोर्ट, कोई गुड्स हमारी कंट्री से कोई आ, और कंट्रीज़ में गई और कोई और कंट्रीज़ की गुड्स हमारे कंट्रीज़ में आई, ज़्यादा एक्सपोर्ट ना हो, ज़्यादा इंपोर्ट हो, कैसे हो जा, करेंसी की कब डीवैल्यूएशन हो रही है, कब डिप्रेशन हो डेप्रिसिएशन हो रही है, तो इन सब चीज़ों को एनालाइज करना, एक्सपोर्ट मैनेजर बनना, तो इसकी भी बहुत डिमांड है। तो आप एक्सपोर्ट में आप कौन सी गुड्स की ज़्यादा फॉरेन में डिमांड है, कि कौन सी गुड्स की ज़्यादा सप्लाई होनी चाहिए, तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट ऑफ गुड्स को हम इसमें भी आप डिप्लोमा कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी देखिए वन टू टू ईयर होता है कि कौन से ऐसी गुड्स हैं, जैसे हैंडलूम की जो गुड्स होती हैं वो फॉरेन में बहुत डिमांड है हैंड मेकिंग की, तो वैसे गुड्स को ज़्यादा सप्लाई करना, और वैसे गुड्स हमारे जैसे इलेक्ट्रिसिटी हो गई, इलेक्ट्रिक हो गया सामान हो गया, उसको इंपोर्ट नहीं करना, सिर्फ उसके इक्विपमेंट्स इंपोर्ट कर लीजिए और उसका पूरा स्ट्रक्चर हमारी कंट्रीज़ में ही बनना चाहिए। इन सब चीज़ों को भी गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा जोर दे रही है, तो आप इसमें भी जा सकते हैं और बहुत डिमांड है। डिप्लोमा इन ऑपरेशन मैनेजमेंट, कोई भी प्रोडक्ट की कैसे होता है, वो कैसे बनता है, कहाँ जाता है, कैसे उसकी प्रोसेस होती है, बिजनेस में कौन सी मैनेजमेंट होती है, पूरा बिजनेस ऑपरेशन मैनेजमेंट उसका प्रोडक्ट्स ये होता है, बिजनेस ऑपरेशन हो गया, तो इसमें भी जा सकते हैं। इसकी एलिजिबिलिटी देखिए बहुत कम है, आप अगर आर्ट से करते हैं, साइंस से करते हैं, कॉमर्स से करते हैं, फिर भी इसमें जा सकते हैं।
अगर बिजनेस को ऑर्गेनाइज करना आता है, आप अच्छे से उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं तो बिजनेस ऑपरेशन में जा सकते हैं, प्राइवेट सेक्टर में जाके अपने कर सकते हैं, ठीक है। Diploma in human resource management, मैं आपको बताती हूँ कि इंडिया जो है वो फुल ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, बहुत ज़्यादा human rich in human resources हैं। तो ह्यूमन रिसोर्स को कैसे यूटिलाइज करता है, तो वो करता है कौन, एचआर। उसकी सिलेक्शन करना, ट्रेनिंग करना, रिक्रूटमेंट करना और उसको अच्छे से यूटिलाइज करना ह्यूमन रिसोर्सेज को एचआर करता है। तो आप एचआर भी बन सकते हैं किसी कंपनी में और एचआर की भी डिमांड होती है, आप अच्छा खासा इनकम अर्न कर सकते हैं। Diploma in supply chain management की अगर कोई गुड्स हैं तो कैसे सप्लाई हो रहा है, रिटेलर हाउस हाउस जो होता है होलसेल के पास जा रहा है, जैसे हो गया organisational behaviour, business economics. Mainly मैं बताऊं तो सप्लाई चेन की कोई भी गुड्स कैसे आ रहा है, वो कैसे सप्लाई हो रहा है, कहाँ पे जा रहा है, इन सब चीज़ों का नॉलेज रखना और उस बिजनेस में अपने आप को इन्वॉल्व करना इस सप्लाई चेन मैनेजमेंट, उसको मैनेजर। अगर आपके पास मैनेजमेंट स्किल है तो आप ह्यूमन रिसोर्सेज में मैनेजमेंट कर सकते हो, प्रोडक्ट में मैनेजमेंट कर सकते हो, इवेंट मैनेजमेंट कर सकते हो। तो मैनेजमेंट देख रहे हैं आप कितनी इंपॉर्टेंट ये वर्ड है और इससे हर हर फील्ड इससे जुड़ा हुआ है। तो मैनेजमेंट बहुत अच्छा फील्ड है। तो ये इसी के साथ आज का जो भी डिप्लोमा कोर्स कैरियर टॉक हम एंड करते हैं। होप आप सबको बहुत अच्छा लगा होगा, आपकी नॉलेज एनहांस होगी। और इसको डीप स्टडी करने के लिए हमारे चैनल website को विजिट कीजिए, that is career talk dot edugrown dot in पे, और इसको डीप स्टडी कीजिए। देखिए आप एलिजिबिलिटी भी है, कॉलेज भी है और डीप स्टडी है कि आपको उस अगर वो डिप्लोमा कोर्स करते हैं तो आपको मेनली कौन-कौन सा वर्क करना पड़ेगा और क्या-क्या उसको पढ़ेंगे। तो लास्ट में मैं यही बोलना चाहूँगी कि आप लोगों के साथ हमारी EduGrown टीम है हमेशा 24/7, कभी भी कभी भी आप हमसे गाइडेंस ले सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम्स हो तो हमारे पास सोल्यूशन है। Thank you, good luck. बहुत।